Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English by Rajvi. So I am here with 6th tense, continuous future tense. इल्लेके चालू बविश शेकार. So without wasting time, let's study with me, your friend Rajvi. So as we have seen before, के continuous present tense नो उप्योग ए हतो, के present मा, हाल मा, वर्तमान मा कोई क्रिया चाली रही छे, ते दर्शवा माटे continuous present tense नो उप्योग थाय छे. सेम एस continuous past tense नो उप्योग हतो, के past मा, अमुग 24 समय कोई क्रिया चाली रही हती. तेम दर्शवा माटे continuous past tense इल्लेके चालू भूतकर नो उप्योग थातो हतो. So continuous future tense नो उप्योग ए माटे थाय छे, के भविश्यमा कोई क्रिया चालू हशे. तेम probability संभावना दर्शावा माटे continuous future tense नो उप्योग थाय छे. तो आपने हावे continuous future tense थोड़ूग डीप मा समझी लईए. As you can see here, मैं या continuous future tense एल्ले चालू भविश्यकार नो उप्योग थाय छे, के भविश्यमा आना पछी ना समय मा अमुग 24 समय अमुग 24 क्रिया चालू हशे, तेम दर्शावा माटे continuous future tense एल्लेके चालू भविश्यकार नो उप्योग थाय छे. हवे future tense ना to be ना रूप छे will शेल अने एज रिते continuous future tense ना helping वप छे will भी अथवा शेल भी. I अने V साथे शेल लागे छे, बीजा बद्धा इल्लेके U, V, D, साथे आपने लोको will लगाई शके छे, परन्तु modern English प्रमाणे बद्धाज करता साथे will लागी शके छे. So, अहिया मैं मुक एग्जाम्पल ली दिला छे, जे समझमामा एकदम सिंपल छे, प्लास continuous future tense नो concept अने structure एपन तमने आएग्जाम्पल माथी खबर पड़ी चे छे, तो first example छे, I shall be meeting you tomorrow 5 o'clock, हूँ आवती काले 5 वागे तमने मरती होईश. तो तमने ख्याल छे कि तम में बद्धात सब्जेक्ट साथे will be plus ing मुकी शको छो, परन्तु अगर आपने लोको जोवा जेए तो I आने V साथे shell मुकार छे, प्लस B प्लस ing वाड़ो रूप, तो एज रिते यहां I plus shell plus B plus meeting एवी रिते यहां मुकायू छे, सेकंड एक्जाम्पल छे, मिस्टी विल बी रनिंग इन मैराथन दिस सेटेडे, मिस्टी आ शनिवारे मैराथन मा दोड़ती हर छे, सो मिस्टी ए शी मा आवे छे, शी साथे will plus B plus running एटले के ing वाड़ो रूप मुकायू छे, पण तमें यहां जुई शको छो कि जे रन छे, मा एन डबल थायो छे, आने ing लगाडायो छे, तो आपने खबर छे, एनो useful notes के ज्यारे पण क्रिया पदना अंते एकज वेंजन होई, तेनी आगर एकज स्वर होई, तो जे वेंजन होई, ए डबल थाय छे, क्यारे तो ing नू रूप मुकता वखते, थर्ड एकजम्पल छे, वी शेल बी वाचिंग टॉमेंजरी टुमारो दिस टाइम, अमे काले आ समय टॉमेंजरी जोता होई शू, वी साथे शेल, लस बी, लस वब आइन जी, एलेके वाचिंग, फोर्थ एकजम्पल छे, दो पोएट विल बी राइटिंग अब तो पोयम कवे ए प्रोग्राम माटे कवी ता लगता हर शे, तो जे पोएट छे और ए ही और शी बनने होई शके, तो दो पोएट नी साथे विल प्लस बी प्लस आइन जी वाड़ो रोप मुकायो छे, हावे फटा-फटा आपने लोको स्ट्रक्टर जोई लई ये, सो हावे तम्में य शको छो, कि मैं त्रणे इजे सेंटेंस होई छे आपना, एसेल्टिव सेंटेंस, नेगिटिव सेंटेंस अने इंट्रूगेटिव सेंटेंस, तो एना मैं या स्ट्रक्टर लखेला छे, ए एसेल्टिव सेंटेंस रू स्ट्रक्टर छे, विल शेल प्लस बी प्लस वावाई परन्तु तमने खबर छे कि Modern English प्रमाणे बद्धाज करता साथे तमें विल लगाई शको छो अने जो तमने शेल नो उप्योग करवो होई तो आई अने वी साथे शेल तमें लगाड़ी शको छो Negative sentence मां not उमेराई छे तो will shell plus not plus b plus verb ing टेज रिते इंट्रोगेटिव सेंटेंस मां will shell आगड़ आवी जय छे तथा verb ना ing वाड़ा रूपना आगड़ b मुकी question mark मुकाई छे तो एनी नानी एवी में अहिया स्रक्चर आपद दिधेली छे के will shell plus subject plus b plus verb ing हवे तमने द्यान ए राखवानू छे कि जे verb नो ing वाड़ो रूप होए छे एनी आगड़ाज हमेशा b आवे छे first of all आपने लोको assertive sentence नी वाखे रिचना जोई लेशू तो assertive sentence नूँ श्रक्टर m के छे कि करता इल्ले के subject plus will be अथवा शेल बी plus verb ing plus karma एल्ले के object plus extension एल्ले के अन्यशब्दो तो हवे यह चालू काड़ा छे एल्ले ing लगड़ों आयो छे plus will अने shell ए future tense ना helping verb या to be ना रूप बनने कई शकाए तो will be अथवा shell बी plus verb ing example तमें यह जोई शको छो कि bob will be going to the library याने कि bob library जतो हशे हवे तमें यह जोई शको छो कि bob ए हीमा आवे छे एटले ही साथे will plus be अने going एटले के ing वाड़ों रूप मुकायो छे तेज रिते तमें बिजू example जोई शको छो I shall be reading various type of books हवे यह चे कि I ना सथे shell मुकायो छे plus b plus reading एटले के ing वाड़ों रूप छे एनो मिनिंग थाई छे हुँ अलग-अलग प्रकार नी पुस्तको वास्ती होईश थर्ड एग्जांपल छे you will be taking lunch यानी तमें बाड़ों लेता हशो तो यह तमें जोई शको छो कि you साथे will मुकाय छे plus b plus ing वाड़ों रूप तेकना स्पेलिंग t, a, k, e थाई छे परन्तु जे क्रियापद ने अंते e होई तो e निकाड़ी ने ing लागे छे अगर तमने या useful notes जोईती होई तो तमें मारा previous वीडियो मा इले के continuous present tense ना वीडियो मा जहिने जोई शको छो moving to the negative structure of continuous future tense तो negative sentence उन शक्चर हैं के छे कि करता इले के subject plus will shall plus not plus be plus verb ing इले के क्रियापद नो ing वाड़ों फॉर्म plus karma इले के object plus extension इले के अनिशब्दों तो तमने m confusion create थाए कि will be shall be पच्छी not आऊशे कि will shall पच्छी not आऊशे ने पच्छी भी आऊशे तो यहां में लखी दिदेलू छे कि will shall plus not plus be plus verb ing इटलू धियान मा राखू कि verb ing आवे any आगरस b आऊशे तो आमें या एक्जांपल दिदेला छे they will not be sleeping late till this Saturday तेओ आश अनिवारे मौडा सुधी शूशे नहीं सेकर्ड एक्जांपल छे girls will not be swimming on Sunday after lunch इले के जम्या पची छोकरियों स्वीमिंग करती हशे नहीं तो negative sentence पची आपने लोगों interrogative sentence तरफ जहिए सो आईया में continuous future sentence नो interrogative sentence नो structure लखे दी देलू छे तो interrogative sentence मां तमने खबर छे कि जे hv इले के आपनो helping verb होई चे या to b नू रूप होई चे ए आगड़ आवी जहे छे तो same as आईया will shall आगड़ आवी जहे छे तो interrogative sentence नी वाके रिशना छे will shall plus करता इले के subject plus b plus verb ing plus कर्म इले के object plus extension इले के अन्यशब्दो plus question mark question mark interrogative sentence मां क्या रही ना भूलवू plus जे verb ing नू रूप होई चे एनी आगड़ b आवे छे तो यहाँ आपने example जोई लेशू तो example number one shall i be studying math the next week शो मूँ आवता अठवड़े गणित भंतो होई श तो हवे यह subject i छे इले i ना साथे आगड़ shell मुकायू छे plus b plus studying एले के verb नू ing वड़ो रूप मुकायू छे तेज रिते bj example छे will you be cutting vegetables the next day after tomorrow शू तमें आवती कनला पछी ना दिवसे शाकभजी कापता हशो तो आयां तमें जोई शको छो कि subject u छे u साथे में will लगड़ायू छे plus b plus cutting हवे या cutting माँ t double थायू छे कारण के आपने नियम खबर छे के जे cut जे छे ए छिल्ले t आवे छे इलेके t व्यंजिन छे एनी आगर u बॉवल छे इलेके स्वर्ड छे तो जे व्यंजिन होई a double थाय चे बेवड़ाय छे तथा ing लागे छे so as you can see the exercise तो exercise मा जे blanks आपिली छे ए फिल करवा माटे तमारे will शेल प्लस b प्लस ing मुकवानू छे तमें बद्धात सब्जेक्ट साथे will b प्लस ing मुको तो पन कई जवांदो नती हवे a सिख्वानू छे के जे b छे ए जे ing वाड़ू फोर्म छे एना आगड़ाऊ छे तो ए ध्यान मा राखवू hope you solve the exercise for your practice so exercise 2 exercise 2 ए स्पोकन इंग्लिश जे लोकोने करवू छे जे लोकोने इंग्लिश बोलता शिखू छे m ना माटे में आमों गुजराती माई या सेंटेंस आपेला छे तो ए सेंटेंस ने तम्हें इंग्लिश मां कन्वर्ट करीने तमारू इंग्लिश सुधारी शको छो ए थी तमारू वक्योबिलरी पन पाको थे शे लस के वर्ब्स पन आवर शे hope you solve the exercise, thank you जो तम्हें मारो कोईपन वीडियो मिस करे होई चुकी गया हो तम्हें मारा तम्माम वीडियो नी डिस्क्रिप्शन बॉक्स मा लिंक आपे लिछे तो तम्हें त्या जहीने इंग पर टच करीने ए वीडियो जो ही शको छो thank you to keep yourself updated with my newest video, show some love, thank you